आज मैं आप लोगों के साथ बचे हुए ब्रेड की एक ऐसी रेसिपी शेयर करूँगी जो कि बच्चे और बड़े सभी को काफ़ी पसंद आएगी। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा एक पैन। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे चार ब्रेड की स्लाइसेस ली है। मैंने यहाँ पे वाइट ब्रेड का यूज़ किया है, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। ये रेसिपी मैंने लेफ्ट ओवर ब्रेड से बनाई है, आप चाहें तो फ्रेश ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चारों ब्रेड को हम पैन में कुछ इस तरीके से अरेंज कर लेंगे और इसमें डालेंगे लगभग डेढ़ कप मिल्क। मिल्क डालने के बाद इसमें लगभग एक तिहाई कप हम सूजी डाल देंगे और सारी चीज़ों को स्पैचुला की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ब्रेड को क्रम्बल करते हुए मिक्स करना है। जब ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगा तो इसे ढककर लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। इससे सूजी अच्छे से फूल जाएगी और ब्रेड हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। जब तक ब्रेड और सूजी रेस्ट कर रहा है, बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप में मैंने लिया है यहाँ पे तीन टमाटर। इसे हम नाइफ की मदद से कुछ इस तरीके से कट लगा लेंगे। टमाटर को आपको अच्छे से वॉश करके लेना है। इसके टॉप पे कुछ इस तरीके से कट का निशान लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से तीनों टमाटर को कट कर लेंगे। इसके बाद मैंने एक पैन में लगभग आधा लीटर पानी बॉईल करने के लिए चढ़ाया था। जैसे ही इसमें बॉईल आ जाएगा, हमने जो टमाटर को कट लगा के रखा था उसे इसमें डाल देंगे। साथ ही यहाँ पे मैं दो डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च की जगह पे आपको मैं आगे बताऊँगी कि आपको क्या डालना है। तो टमाटर और मिर्ची को हम तब तक पकाएँगे जब तक कि टमाटर का स्किन अलग नहीं हो जाता है। जैसे ही टमाटर का स्किन अलग होने लगेगा, हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और टमाटर और मिर्ची को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अभी ये काफ़ी गर्म है, इसे हम हल्का सा ठंडा होने देते हैं। अभी टमाटर हमारा कम्प्लीटली ठंडा हो चुका है, इसका जो स्किन है उसे हम निकाल देंगे और ये स्किन को हम डिस्कार्ड कर देंगे। इसके बाद जो टमाटर का ऊपर वाला हिस्सा है उसे भी हम नाइफ की मदद से निकाल लेंगे। अब मिर्ची को हम कुछ इस तरीके से हाथों की मदद से खोलेंगे और इसका जो बीज है उसे हम नाइफ की मदद से निकाल लेंगे। सेम इसी तरीके से हम दूसरे मिर्च का भी बीज निकाल लेंगे। इसके बाद हम एक मैसर लेंगे जिससे हम आलू को मैश करते हैं, उससे हम मैश करते हुए टमाटर का भी बीज निकाल लेंगे। तो कुछ इस तरीके से आपको मैश करना है, ज़्यादा मैश नहीं करना है, बस आपको बीज निकल जाए इतना ही मैश करना है। उसके बाद जो ये टमाटर का गुदा वाला हिस्सा है उसे निकाल लेंगे और बीज को हम अलग कर लेंगे। अब ये जो टमाटर का गूदा और मिर्ची है इसका हमें पेस्ट बना लेना है। तो पेस्ट हमारा रेडी है। अब जो टमाटर का बीज और मिर्ची का बीज है उसे भी हम इस पेस्ट में मिक्स कर देंगे। अभी इस पेस्ट को रखते हैं साइड में, बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप में मैंने एक पैन को गैस पे चढ़ाया है। जैसे ही पैन गर्म हो जाएगा उसमें हम ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच तेल का, और जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें डालें आठ दस लहसुन की कलियाँ जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। एक छोटा साइज का प्याज उसे भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। इसे अच्छे तरीके से हम सौटे करेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। जैसे ही इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा हम इसमें जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा था मिर्ची और टमाटर का उसे ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे नमक, स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दें, साथ ही आधी छोटी चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ चीनी, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद मैं यहाँ पे एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का ऐड कर रही हूँ। अगर आपने कश्मीरी लाल मिर्च स्टार्टिंग में ऐड नहीं किया है तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का ऐड करें। साथ ही मैंने एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक छोटी चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स ऐड किया है। तो यहाँ पे मैं एक पैकेट ऐड कर रही हूँ पिज़्ज़ा सीजनिंग की। ये मैंने पिज़्ज़ा मंगाया था, उसी में ये आया था तो मेरे पास पड़ा हुआ था तो मैंने इसे ऐड कर दिया। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। मार्केट में भी ये पिज़्ज़ा सीजनिंग काफ़ी सारे ब्रांड का मिलता है तो आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। जलना नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। तो पाँच मिनट के बाद इसमें ऐड कर दे एक बड़ा चम्मच टमाटो केचप और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए और पका ले लो फ्लेम पे। दो मिनट के बाद फ्लेम को ऑफ कर दे। पिज़्ज़ा सॉस हमारा बनकर रेडी है। इसे अभी हम रखेंगे साइड पे। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप में जो हमने ब्रेड और सूजी को फूलने के लिए रखा था तो ये अभी अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसे स्पैचुला की मदद से अच्छी तरीके से एक बार और मैश करेंगे। जो भी ब्राउन वाला हिस्सा है ब्रेड का, उसे भी अच्छे से क्रम्बल कर लेंगे। ब्रेड 10 मिनट में काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है तो अच्छे से क्रम्बल हो जाएगा। अच्छे से क्रम्बल करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और स्वाद के अनुसार नमक। ब्रेड में भी नमक होता है तो उसी अनुसार आप नमक की क्वांटिटी थोड़ा सा कम रखें। साथ ही मैंने एक छोटी चम्मच मैंने पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐड करी है, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद स्पैचुला की मदद से इसे इवन कर लेंगे। तो इवन करने के बाद हम इसे गैस पे चढ़ाएंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे एक टेबलस्पून बटर। आप चाहें तो मेल्टेड बटर का भी यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बटर को साइड साइड पे रखा है और थोड़ा सा ऊपर भी डाल दिया है। अब इसे हम ढककर एकदम लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकाएंगे। लगभग 10 मिनट हो गए हैं इसे लो फ्लेम पे पकाते हुए। अब हम ढक्कन को हटाएंगे और नीचे साइड से ये अच्छी तरीके से पक चुका है, ऊपर से भी एकदम सूख चुका है, टच करने पे हाथ में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तो इस स्टेज पे हम किनारों को कुछ इस तरीके से स्पैचुला की मदद से अलग कर लेंगे। उसके बाद हम एक प्लेट इसके ऊपर रखेंगे और पैन को पलट देंगे। इसे अगेन कढ़ाई में डाल देंगे और दूसरे साइड से भी अच्छे से पकाएंगे। फ्लेम आपको लो पे ही रखना है। दूसरे साइड पकाने से पहले हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे पिज़्ज़ा सॉस जो हमने पहले बनाया था। आप देख सकते हैं कि कितना थिक हो चुका है पिज़्ज़ा सॉस ठंडा होने के बाद। इसके ऊपर हम डालेंगे मोज़रेला चीज़। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ नहीं है तो आप इसकी जगह पे जो चीज़ स्लाइस आता है उसे भी यूज कर सकते हैं। बच्चों को चीज़ काफ़ी पसंद होता है।
चीज़ की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास जो भी वेजिटेबल्स है उसे आप रखते हैं। यहाँ पे मैं रख रही हूँ कैप्सिकम, टमाटर, प्याज। सारी सब्जियों को मैंने लंबा लंबा काटा है, साथ ही मैंने कॉर्न और ऑलिव्स भी डाल दिया है। आप चाहें तो इसके ऊपर पनीर डाल सकते हैं, मशरूम डाल सकते हैं। सारी सब्जियों को डालने के बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा चीज़ और मैं डाल रही हूँ, इससे जो सारा सब्जी है वो अच्छे से चिपका हुआ रहेगा। इसके ऊपर डालें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और पिज़्ज़ा सीजनिंग, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसे फिर से ढककर पकाएंगे लगभग पाँच से छः मिनट के लिए, या फिर तब तक पकाएंगे जब तक कि चीज़ मेल्ट नहीं हो जाता है। तो लगभग सात मिनट लग गए हैं चीज़ को मेल्ट होने में और पिज़्ज़ा हमारा बनकर रेडी है। इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो आपने देखा कि कितने आसान तरीके से मैंने इस पिज़्ज़ा को बनाया है। अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। तो आपको जितना भी स्लाइसेस में इसे कट करना है आप कट कर सकते हैं। बहुत ही यम्मी लगता है ये पिज़्ज़ा खाने में। जब कभी आपको इंस्टेंटली पिज़्ज़ा बनाना हो तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही यम्मी लगता है ये खाने में, इसमें डो बनाने की भी झंझट नहीं है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Till then bye.